प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के काव्यखंड के अध्याय 11 में वर्णित कवि घनानंद द्वारा रचित सवैया पढ़ने जा रहे हैं। वीडियो भाग एक में हमने कवि घनानंद का परिचय प्राप्त किया है। वीडियो भाग दो में हमने कवि घनानंद द्वारा रचित कवित्त का बहुत अच्छी तरह से अध्ययन किया है। आइए आज हम कवि घनानंद द्वारा रचित सवैया का अध्ययन करें। हमारी पाठ्य पुस्तक में कवि घनानंद द्वारा रचित दो सवैया दिए गए हैं। प्रथम सवैये में कवि ने विरह और मिलन की अवस्थाओं की तुलना की है। संयोग काल के समय प्रेमी और प्रेमिका का किस प्रकार का भाव होता है, किस प्रकार का प्रेम के साथ में मिलन और में मिलन का भाव होता है, उसका वर्णन किया गया है। और जब वियोग काल होता है उसमें प्रेम की बिछोह होने के पश्चात विरह की पीड़ा किस प्रकार से व्यक्त होती है, उसका वर्णन इस पद में, इस सवैया में किया गया है। प्रथम सवैये में कवि ने विरह और मिलन की अवस्थाओं की तुलना की है। विरह की और मिलन की अवस्थाओं की तुलना की है। संयोग काल में और वियोग काल में किस प्रकार से प्रिय, प्रियतम और प्रियतमा के प्रेम रूपी भावों का आदान प्रदान होता है, उसकी तुलना इस सवैया में की गई है। प्रेमी कहता है कि संयोग के समय में तो हम तुम्हें देखकर जीवित रहते थे। जब संयोग काल होता है तब तो प्रेमी प्रेमिका के रूप सौंदर्य को देखकर, प्रेमिका के रूप सौंदर्य पर मुग्ध होकर उसी के साथ अपने जीवन को पूरे आनंद के साथ में व्यतीत करता हुआ सा दिखाई पड़ता है। जब संयोग का काल होता है तब तो वह अपनी प्रेमिका के रूप सौंदर्य में डूबा रहता है। और अब वियोग काल में, और जब वियोग हो जाता है, प्रेम से दूरी हो जाती है, किसी भी प्रकार से प्रेम से दूर होने पर हृदय में प्रेम से दूर होने के कारण विरह वेदना प्रकट हो जाती है और उस विरह के दुख में व्यक्ति बहुत व्याकुल रहता है, बहुत दुखी रहता है। और वियोग काल में वह प्रेमी अत्यंत व्याकुल स्थिति में होता है। अंतिम सवैये में कवि कहता है कि मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र को मेरी प्रियतमा ने बिना पढ़े ही उसको फाड़ कर फेंक दिया और उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। अंतिम सवैया में कवि कहता है कि मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र को प्रियतमा ने पढ़ा भी नहीं और फाड़ कर टुकड़े टुकड़े कर फेंक दिया। तो आइए पढ़ते हैं पहला सवैया। पहले सवैये का वाचन करते हैं। तब तो छवि पीवत जीवत है, अब सोचत लोचन जात जरे। हित तोस के तोस सुप्राण पले बिल लात महादुख दोष भरे। घन आनंद मीत सुजान बिना सब ही सुख साज समाज टरे। तब हार पहाड़ से लागत है, अब आन के बीच पहाड़ परे।
इस सवैया का वाचन करने के पश्चात आइए इसका संदर्भ और इसका प्रसंग जान लेते हैं। तब तो छवि पीवत जीवत है, अब सोचत लोचन जात जरे। इस सवैये में प्रस्तुत सवैया घनानंद द्वारा रचित है, जिसे सवैया शीर्षक से हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित किया गया है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है। विरही व्यक्ति तब संयोग काल में, जब संयोग काल होता है, जब मिलन का काल होता है, प्रेमी और प्रेमिका मिलते हैं, तब तो प्रेमी और प्रेमिका के हृदय के भावों के उद्गार उसी प्रेम के भाव के साथ में व्यक्त होते हैं। विरही व्यक्ति तब संयोग काल और अब वियोग काल की तुलना कर रहा है। संयोग काल में प्रेमी और प्रेमिका का किस प्रकार का प्रेम प्रदर्शन का भाव होता है और वियोग काल में प्रेम का यही भाव विरह रूप में बदल जाता है, तब इस भाव का प्रकटीकरण किस प्रकार से होता है। इस प्रकार संयोग काल और वियोग काल की तुलना इस कवित्व के, इस सवैये के माध्यम से प्रस्तुत की जा रही है। तब संयोग काल में क्या स्थिति थी और अब वियोग काल में क्या स्थिति है, इसका तुलनात्मक विवरण इस सवैये में कवि द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तब तो छवि पीवत जीवत है, अब सोचत लोचन जात जरे। इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्दों के अर्थ देखते हुए आइए अब हम इसकी व्याख्या करने का प्रयास करें। तब तो छवि लोचन, तब तो छवि पीवत जीवत है। तब, तब से आशय है संयोग काल, तब से आशय है संयोग काल, जब प्रिया और प्रियतम आपस में मिल रहे थे, जब प्रेम के भाव से बंधे हुए थे, प्रेम के उदात्त भावों से बंधकर एक दूसरे के साथ में प्रेम के भावों की अभिव्यक्ति कर रहे थे, संयोग काल के समय। तब से आशय है संयोग काल के समय। जो छवि, छवि से आशय है सौंदर्य, सुंदर स्वरूप, सौंदर्य, छवि। पीवत, पीवत से आशय है पान करने में, पीवत पान करना, पीवत पान करना। जीवत, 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 जीवत है जीवित रहते थे, जीवित है जीवित रहते थे। अब, अब, अब से आशय है वियोग काल में, तब से आशय है संयोग काल, तब से आशय है संयोग काल, और अब से आशय है वियोग काल, अब से आशय है वियोग काल, संयोग काल और वियोग काल। सोचत, सोचत से आशय है शोक, सोचत शोक लोचन, लोचन से आशय है नेत्र, आंखें, नयन, जात जरे जले जाते हैं, जल रहे हैं, विरह पीड़ा में भरे हुए ये नेत्र जरे जात जले जा रहे हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद कहते हैं कि संयोग काल में, तब यानी संयोग काल में तो प्रियतमा, प्रियतमा की छवि, उसका रूप सौंदर्य पी करके, उसके रूप सौंदर्य का पान करके संयोग काल में तो प्रियतमा की रूप सौंदर्य का, प्रियतमा की सुंदरतम छवि का पान करते हुए हम जीवित थे, हम जीवन का आनंद ले रहे थे। कवि कहते हैं कि जब संयोग काल था तब, यानी संयोग काल के समय तो हम अपनी प्रेयसी, अपनी प्रियतमा की मनोहर छवि का दर्शन करते थे, मनोहर छवि और सौंदर्य के रूप का पान किया करते थे। उसके रूप का पान करते हुए, रूप के पान को, रूप का पान करते हुए हम जीवित थे। और अब जब संयोग काल समाप्त हो गया, जब प्रेम के बीच में विरह रूपी बाधा आ गई, अब वियोग काल में, अब यानी वियोग काल में, अब वियोग काल में सोचत लोचन जात जरे, संयोग काल के समय की उन सभी बातों को जब सोचते हैं, विचार करते हैं, उनके बारे में, उनके बारे में जब चिंतन मनन करते हैं, तो ऐसे लगता है जैसे हृदय पूरा ही विरह के भाव से जल रहा हो, हृदय में विरह की अग्नि जल रही हो, हृदय में जलती हुई, हुई विरह की अग्नि से उसके नेत्र भी जल रहे हों, उसके नेत्र उसे जलते हुए से प्रतीत हो रहे हैं। अब सोचत लोचन जात जरे, जैसे ही वह संयोग काल में अपनी प्रिया के साथ में किए गए प्रेम से संबंधित मधुर मधुर क्षणों को याद करता है, उन मधुर स्मृतियों को याद करता है, तो प्रेमी का हृदय विरह पीड़ा में और अधिक विदग्ध हो जाता है, वह विरह पीड़ा में भर उठता है और विरह पीड़ा से उसका हृदय जल उठता है और जलते हुए हृदय से, विरहाग्नि से उसके नेत्र भी ऐसे लगता है मानो वे भी जल रहे हों। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद कहते हैं कि संयोग काल में मेरे ये नेत्र प्रिया के सौंदर्य दर्शन से तृप्त होकर ही जीवित रहते थे। संयोग काल में मेरे ये नेत्र प्रिया के दर्शन करते थे, मेरी ये आंखें प्रिया के रूप सौंदर्य का पान किया करती थी और उसी रूप सौंदर्य के पान से मेरे ये नेत्र तृप्त हुआ करते थे, मेरे ये नृत्य तृप्त होते थे और इस प्रकार से मैं प्रिया के रूप सौंदर्य का दर्शन करने से मेरे नेत्र तृप्त होते थे और मैं जीवन में बहुत सुखपूर्वक प्रेम का आनंद का भाव ले रहा था।
और अब जब वियोग काल है, वियोग अवस्था में विरह रूपी दुख से व्यथित होकर मेरे नेत्र जल रहे हैं और अब विरह का समय आ गया है, प्रेमी मुझसे बहुत दूर हो गया है, उसका प्रेम मुझे प्राप्त नहीं हो रहा है। ऐसी स्थिति में मैं प्रेम से दूर होने के कारण, प्रेमी से दूर होने के कारण मेरा हृदय विरह के भाव से जल रहा है। विरहाग्नि में जलता हुआ मेरा हृदय मुझे ऐसे लग रहा है मानो लोचन जात जरे, मेरे नेत्र भी जले जा रहे हैं। मेरे नेत्रों से अब विरह रूपी अग्नि, विरह रूपी अग्नि व्यक्त हो रही है। तब तो छवि पीवत जीवत है, अब सोचत लोचन जात जरे। हित तोस के तोस सुप्राण पले, बिललात महादुख दोष भरे। आइए सबसे पहले इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। हित तोष, हित तोष से आशय है प्रेम का पोषण, प्रेम के द्वारा किया गया पोषण। हित तोष, प्रेम के द्वारा किया गया पोषण। तोष, तोष से आशय है संतोष, तोष से आशय है संतोष, संतोष। सुप्राण पले, ये प्राण पले, इनका पालन पोषण हुआ, इनका पोषण हुआ, ये प्राण पले। बिललात, बिललात से आशय है व्याकुल होना, बिललात, बिल बिलाना, बिल बिलाकर व्याकुलता का भाव व्यक्त करना, यानी व्याकुल होना। बिललात यानी व्याकुल हो रहे हैं। महादुख दोष भरे, महादुख दोष भरे। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हित तोष के तोष सुप्राण पले, पहले तो हे प्रिया सुजान, तुम्हारे ही प्रेम के पोषण से, हित तोष का आशय है प्रेम के द्वारा प्रेम का पोषण करना, तुम्हारे ही प्रेम के पोषण से, के तोष के संतोष से, तुम्हारे प्रेम के पोषण के संतोष से ही मेरे ये प्राण पल रहे थे। मुझे जीवन में प्रेम रूपी अमृत चखने का सुअवसर मिला था। तुमने, तुम्हारे ही द्वारा जो प्रेम का पोषण किया गया, उसी प्रेम रूपी पोषण से मेरे ये प्रेम रूपी प्राण पल रहे थे। उसी के संतोष से मैं प्रेम रूपी इस अमृत का स्वादन कर रहा था। हित तोष के तोष सुप्राण पले, बिललात महादुख दोष भरे। और अब वियोग स्थिति में, क्योंकि प्रिय प्रियतमा से दूर हो गया है, प्रियतमा और प्रिय आपस में बहुत दूर हैं और दूर ही होने के कारण दोनों में प्रेम का भाव व्यक्त नहीं हो पा रहा है। विरह की पीड़ा बहुत अधिक मात्रा में बढ़ गई है। विरह की पीड़ा बढ़ जाने से हृदय की व्याकुलता बहुत अधिक बढ़ गई है। हृदय की व्याकुलता का भाव अभिव्यक्त हो रहा है। बिललात महादुख दोष भरे, और इस प्रकार से हृदय की व्याकुलता बहुत अधिक मात्रा में बढ़ गई है। महादुख दोष भरे और विभिन्न प्रकार का जो व्याकुलता का भाव है वह अभिव्यक्त हो रहा है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं कि कहाँ तो मेरे इन प्राणों को आपके प्रेम का पोषण मिला और अब ये प्राण वियोग व्यथित होकर आपके प्रेम को पाने के लिए व्याकुल हैं, लालायित हैं। अब पहले तो जब संयोग की स्थिति थी तब तो प्रेमिका के प्रेम से प्रेमी के प्राणों का पोषण हुआ, और अब जब विरह की स्थिति आई है, वियोग की स्थिति आई है, वियोग काल में अब प्रेमी अपने संयोग काल के उन सुखद क्षणों को याद करके, उन मधुर स्मृतियों को याद करके और भी अधिक विरह के भाव में भर जाता है और उसका हृदय बिललात व्याकुल हो जाता है और वह बहुत अधिक दोष के साथ, अधिक कष्ट के साथ में अपने हृदय में इस विरह पीड़ा के भाव को विरह पीड़ा के भाव को महसूस करता है। वियोग व्यथित होकर आपके प्रेम को पाने के लिए लालायित है और अनेक प्रकार के दुख दोष से युक्त होकर व्याकुल हो रहे हैं। हित तोष के तोष सुप्राण पले, बिललात महादुख दोष भरे, घन आनंद मीत सुजान बिना, सब ही सुख साज समाज टरे। आइए इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्द देख लेते हैं। मीत सुजान, मीत कहते हैं प्रिया, मन का मीत, मन का प्रियतम। सुजान, सुजान है घनानंद की प्रेमिका का नाम। घन आनंद, घनानंद है कवि का नाम। यहाँ पर घन आनंद, घन आनंद, इसमें घन, घन से आशय है बादल, आनंद, आनंद से आशय है आनंद के बादल, और घनानंद का नाम है कवि का नाम। इस प्रकार इसमें श्लेष अलंकार भी हमें दृष्टिगत होता है। घनानंद मीत सुजान बिना सभी सुख साज समाज टरे। मीत सुजान, मीत सुजान से आशय है प्रिया सुजान। सुख साज समाज, सुख साज, सुख साज समाज, सुख साज समाज से सभी प्रकार के सांसारिक सुख टरे, टरे से आशय होता है दूर हो गए हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपनी प्रेमिका सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं, घनानंद मीत सुजान बिना कि हे प्रियतमा सुजान तुम्हारे बिना तो सभी सुख साज समाज टरे, संसार के समस्त प्रकार के सुख मुझसे दूर हो गए हैं। सांसारिक समस्त प्रकार के दुख, सांसारिक समस्त प्रकार के सुख मुझसे दूर हो गए हैं और मुझे ऐसे लगता है कि तुम्हारे बिना इस संसार में किसी भी प्रकार का कोई सुख है ही नहीं। घन आनंद मीत सुजान बिना, क्योंकि सभी प्रकार का सांसारिक सुख मीत सुजान के द्वारा ही की होने पर ही संभव है। मीत सुजान के न होने पर संसार में किसी भी प्रकार का सुख नहीं है। इस प्रकार घनानंद अपने प्रेम की पराकाष्ठा को अभिव्यक्त कर रहे हैं। वे अपनी प्रियतमा सुजान को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि मीत सुजान के बिना सब ही सुख साज समाज टरे, इस संसार में सब प्रकार के सुख व्यर्थ हैं। मीत सुजान के बिना किसी भी प्रकार के सुख भोग का कोई भी आनंद प्राप्त कवि को नहीं हो रहा है।
इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद कहते हैं कि प्रिया सुजान, आपके बिना इस वियोग काल में मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता। मेरे सभी प्रकार के सारे सुख समाप्त हो गए हैं, मुझे कुछ भी नहीं सुहाता है। घन आनंद मीत सुजान बिना सब ही सुख साज समाज टरे, तब हार पहाड़ से लागत है अब आन के बीच पहाड़ परे। सबसे पहले कठिन शब्द इस प्रकार से है हार। हार से आशय है तब हार, हार यानी गले में पहना जाने वाला हार। पहाड़, पहाड़ से आशय है पहाड़, पहाड़ जैसा बाधक। यहाँ पर लक्षणा में इसका अर्थ होगा पहाड़ जैसा बाधक, पहाड़ से लागत है। पहाड़ परे, पहाड़ परे, पहाड़ जैसी दूरियां आ गई है। आनी के, आनी के से आशय है आकर के। तब हार पहाड़ से लागत है, अब आनी के बीच पहाड़ परे। कवि घनानंद अपनी प्रेमिका सुजान को संबोधित करते हुए कह-, कहते हैं कि जब संयोग काल का समय था, जब मिलन काल का समय था, जब प्रेम की भावनाओं को आपस में व्यक्त करने का समय था, उस समय तो तुम्हारे गले में पहने हुआ, पहना हुआ यह हार भी मुझे पहाड़ के जैसे दिखाई पड़ता था, पहाड़ के जैसे मिलन में बाधक दिखाई पड़ता था। और अब वियोग काल में स्थिति ऐसी हो गई है कि अब तो मिलना बहुत दूभर हो गया है। ऐसे लगता है जैसे पहाड़ जैसी बहुत भारी बाधा तुम्हारे और मेरे मिलने के बीच में आ गई है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद कहते हैं कि संयोग काल में तो हम दोनों को गले में पहनने वाले हार का भी व्यवधान खलता था। तब तो तुम्हारे जो गले में जो हार पहना जाता था वह भी व्यवधान महसूस होता था, वह हार भी ऐसे लगता था मानो ये प्रेमी और प्रेमिका के मिलन में बाधा उत्पन्न कर रहा है। तुम्हारे यानी सुजान के गले में पड़ा वह हार भी कवि को पहाड़ जैसा लगता था और कवि को ऐसे लगता था मानो प्रेमिका के गले में पड़ा हुआ वह हार हार न होकर कोई पहाड़ जैसा, पहाड़ जैसी बाधा हो, पहाड़ के समान हो। इस प्रकार कवि इन पंक्तियों के माध्यम से अपनी प्रियतमा के साथ में अपने प्रेम के बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत प्रभावशाली तरीके से प्रेम के भाव की अभिव्यक्ति कर रहे हैं कि उनका प्रेम बहुत अधिक प्र, प्र, बहुत उनका प्रेम बहुत अधिक प्रभावशाली तरीके से व्यक्त हुआ कर रहा था। तुम्हारे सुजान के गले में पड़ा हुआ हार भी मुझे पहाड़ जैसा लगता था क्योंकि हमारे मिलन में वह बाधक बनता था, पर अब इस वियोग काल में तो हम दोनों एक दूसरे के इतनी दूर हो गए हैं मानो कि हमारे बीच में अब पहाड़ आ गए हैं, अर्थात हमारे मिलने में अनेक बाधाएं और अवरोध आ गए हैं। ऐसे लगता है कि हमारे मिलने में अब बहुत सारी बाधाएं आ गई है, पहाड़ के समान हमारे मिलने के बीच में बाधाएं आ गई है। तब हार पहाड़ से लगते थे संयोग काल के समय में, तब जो गले में पहना हुआ हार है वह भी पहाड़ के समान बाधा पूर्ण लगता था, लेकिन अब आने के बीच पहाड़ परे, लेकिन अब एक दूसरे के बीच में, एक दूसरे के मिलन के बीच में इतनी सारी बाधाएं आ गई है, मानो पहाड़ ही बीच में आकर के खड़ा हो गया हो। तब हार पहाड़ से लागत है, अब आने के बीच पहाड़ परे। इन पंक्तियों का विशेष इस प्रकार से है, हार पहाड़ से लागत है में उपमा अलंकार का सौंदर्य निहित है। इसमें अतिशयोक्ति अलंकार के साथ साथ सभंग पद यमक अलंकार का सौंदर्य भी निहित है। तब और अब की तुलना करते हुए संयोग काल और वियोग काल की तुलना की गई है। कवि घनानंद ने तब के तब से बताया है कि संयोग काल के समय और अब से बताया है कि वियोग काल के समय, यानी तब और अब की तुलना संयोग काल और वियोग काल के रूप में की गई है। तब यानी संयोग काल और अब, अब यानी वियोग काल। इस प्रकार संयोग काल और वियोग काल की तुलना इस पद में की गई है। ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है, भाषा में लाक्षणिकता का गुण विद्यमान है, सवैया छंद है और वियोग श्रृंगार रस विशेष रूप से इस सवैये में देखा जा सकता है। आइए अब हम अगला सवैया पढ़ें। सवैया पूरन प्रेम को मंत्र महापन जाम दिसो दिसुदारी है लेख्यो, ताही के चारु चरित्र विचित्र नियो पची के रची राखी विसेख्यो। ऐसो ही योहित पत्र पवित्र जो आन कथन कहूँ अवरेख्यो। सोघन आनंद जान अजान लोटूक कियो पर बाची न देख्यो। इस सवैये का वाचन करने के पश्चात आइए इसका संदर्भ और इसका प्रसंग जान लेते हैं। पूरन प्रेम को मंत्र महापन जाम दिसो दिसुदारी है लेख्यो, ताही के चारु चरित्र विचित्र नियो पची के रची राखी विसेख्यो। प्रस्तुत सवैया घनानंद द्वारा रचित है, जिसे हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में सवैया शीर्षक से संकलित किया गया है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है। कवि घनानंद ने इस सवैया में अपनी प्रिया सुजान को यह उपालंब दिया है कि आपने मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र को बिना पढ़े ही टुकड़े टुकड़े करके फाड़ कर फेंक दिया है और ऐसा करके आपने उचित कार्य नहीं किया है। आपने मेरे प्रेम का तिरस्कार किया है, मेरे प्रेम को ठुकराया है और मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र को आपने बिना पढ़े ही फाड़ कर टुकड़े टुकड़े कर फेंक दिया है।
पूरन प्रेम को मंत्र महापन, जाम दिसो दिसुदारी है लेख्यो, ताही के चारु चरित्र विचित्रनी, यो पची के रची राखी विशेख्यो। इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्द इस प्रकार से है। पन, पूर्ण प्रेम को मंत्र महापन, पन से आशय है प्रतिज्ञा, पन प्रतिज्ञा। जामधि, जामधि से आशय है जिसमें, सोधी, सोधी से आशय है शोध करके, लेख्यो, लेख्यो से आशय है लिखना, लिखा है। ताही, ताही से आशय है उनको यानी प्रियतम को, ताही के चारु, चारु से आशय है सुंदर, विचित्रिनी, विचित्रिनी से आशय है अनोखे, विचित्रिनी अनोखे। रुचि राखा, रुचि राखा से आशय है रचि राखा, रचि राखा से आशय सजा रखा है। विशेख्यो विशेष रूप से। पूर्ण प्रेम को मंत्र महापन, जामदि सोदि सुधारी है लेख्यो। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपने हृदय के प्रेम उद्गारों को अपनी प्रेमिका सुजान को पत्र लिखकर अभिव्यक्त कर रहे हैं। पत्र के माध्यम से अभिव्यक्त करते हुए वे कहते हैं कि मैंने पूर्ण प्रेम को मंत्र महापन, मैंने पूर्ण पूर्ण प्रेम के मंत्र को एक प्रण की तरह, एक प्रतिज्ञा की तरह पूरी तरह से पवित्रता के साथ में, उच्चता के साथ में, शुद्धता के भाव के साथ में अपने हृदय में धारण किया है। मैंने प्रेम के इस भाव को एक प्रण के रूप में, एक प्रतिज्ञा के रूप में, एक श्रेष्ठ भाव के रूप में, प्रेम के भाव के रूप में अपने हृदय में धारण किया है। जामदि सोदि सुधारी है लेख्यो, और इस प्रकार से मैंने पूरी तरह से शुद्ध और पवित्रता के भाव के साथ में प्रेम के सब गुणों को देखकर मैं इस हृदय रूपी प्रेम पत्र के भाव तुम तक लिखकर प्रेषित कर रहा हूं। ताही के चारु विचित्र विचित्रनी, और इस प्रेम पत्र में बहुत ही सुंदरता से तुम्हारे और मेरे प्रेम प्रसंग के दौरान हुई सभी प्रकार की मधुर स्मृतियों को, उन सुंदरतम चित्रों को, उन सुंदरतम संदर्भों और घटनाओं को मैंने इस प्रेम पत्र में अंकित किया है, मैंने इस प्रेम पत्र में लिखा है। ताही के चारु चरित्र विचित्रनी, ये जितने भी सुंदरतम जो अनोखे विशेष प्रकार के तुम्हारे चरित्र हैं, तुम्हारे क्रियाकलाप हैं, तुम्हारा सौंदर्य से संबंधित वर्णन है, उन सबको मैंने मेरे हृदय रूपी इस प्रेम पत्र पर अंकित किया है, जिन्हें प्रेम रूपी उद्गारों के रूप में मैं पत्र के माध्यम से तुम तक पहुंचा रहा हूं। ताही के चारु चरित्र विचित्रनी यो पची के रची राखी विशेख्यो, जिनको विशेष रूप से मैंने प्रेम रूपी इस हृदय रूपी प्रेम पत्र पर मैंने अंकित किया है। इन पंक्तियों की व्याख्या इस प्रकार से है। कवि घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान से कहते हैं कि हे प्रिया सुजान, मैंने अपने हृदय को प्रेम के मंत्र की प्रतिज्ञा से युक्त कर रखा है। मैं अपने हृदय के प्रेम उद्गारों को पत्र के माध्यम से व्यक्त कर रहा हूं, मैं लिख रहा हूं, सुधारी है लेख्यो, मैं पत्र के माध्यम से अपने हृदय के उद्गारों को लिख रहा हूं।
मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र पर तुम्हारे उज्जवल क्रियाकलापों और चरित्रों को अंकित करते हुए तुम्हारी यादों के मधुर चित्रों से इसे सुसज्जित कर रखा है। इसमें ताही मैंने प्रियतमा के, मैंने प्रिया के चारु, चारु से आशय होता है सुंदरतम, चरित्रों का चित्रण इस पर किया है। विचित्रनी जो बहुत अनोखे हैं, अद्भुत हैं, इस प्रकार के प्रेम के अद्भुत अनोखे चित्रों को जो तुम्हारे और मेरे प्रेम प्रसंगों के दौरान घटित हुए हैं, उन सभी प्रेम प्रसंगों को मैंने इस हृदय रूपी प्रेम पत्र में अंकित किया है। यो पचिके रचि राखी विषय क्यों, मैंने विशेष रूप से अपने प्रेम प्रसंगों के दौरान जो मधुर स्मृतियां हैं, प्रेम की मधुर स्मृतियां हैं, उनका चित्रांकन भी इस हृदय रूपी प्रेम पत्र पर किया है। पूरन प्रेम को मंत्र महापन जाम दिसो दिसुदारी है लेख्यो, ताही के चारु चरित्र विचित्र नियो पचि के रचि राखी विसेख्यो। ऐसो ही यो हित पत्र पवित्र जो आने कथा न कहूँ अवे रेख्यो। इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्द इस प्रकार से है। हियो हित पत्र, हियो हित पत्र, हियो हित पत्र से आशय है हृदय रूपी प्रेम पत्र। हियो, हियो से आशय है हृदय, हित पत्र, प्रेम पत्र, हृदय रूपी प्रेम पत्र। आन कथा, आन कथा से आशय है अन्य की कथा। आन कथा किसी अन्य की कोई कथा नहीं है, आन कथा अन्य की कथा। न कहूं अवरेख्यो, अवरेख्यो से आशय है बिल्कुल भी अंकित न थी, किसी भी प्रकार से अंकित न थी, रंच मात्र भी अंकित न थी। ऐसो हियो हित पत्र पवित्र, कवि घनानंद अपनी प्रेमिका सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं कि मेरा हृदय रूपी प्रेम पत्र इतना पवित्र है, इतना पावन है, इतना पुनीत है कि उस पर ऐसो हियो हित प्रेम पवित्र, ऐसो हियो हित पत्र पवित्र, इतना पवित्र है, इतना पावन है, इतना पुनीत है कि जिसमें केवल और केवल प्रेम का उदात्त और शुद्ध भाव ही अंकित है। प्रेम के शुद्ध और उदात्त भाव के अलावा उस प्रेम पत्र पर और कुछ भी अंकित नहीं है। तुम्हारे और मेरे ही प्रेम का वह सब भाव, तुम्हारे ही और मेरे प्रेम का वह पावन पवित्र पुनीत भाव इस मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र में अंकित है। जो आन कथा न कहूं अवरेख्यो, जिस पर किसी अन्य की कोई भी प्रकार की कथा, जिस पर किसी अन्य का कोई भी प्रकार का नाम उस पर अंकित नहीं है, किसी भी अन्य से संबंधित कोई भी विवरण इस प्रेम पत्र पर नहीं है। कवि कहना चाहते हैं कि केवल और केवल उन्होंने जीवन में अपनी प्रेमिका सुजान से ही प्रेम किया है, उन्हीं के साथ प्रेम प्रेमालाप किया है, प्रेम से संबंधित उद्गारों की अभिव्यक्ति की है, उनके अलावा उनका किसी से अन्य से प्रेम संबंधी कोई भी लाभ, किसी भी प्रकार का प्रेमालाप, किसी भी प्रकार के प्रेम के उद्गारों का आदान प्रदान नहीं हुआ है। और कवि यहाँ पर विशेष रूप से ये कह रहे हैं कि हृदय रूपी प्रेम पत्र बिल्कुल पवित्रता के साथ में, प्रेम रूपी पवित्र भाव के साथ में उन्होंने लिखा है। उसमें प्रिया सुजान का ही चित्र अंकित है, प्रिया सुजान की ही मधुर स्मृतियां अंकित है। प्रिया सुजान के अलावा किसी अन्य के बारे में रंच मात्र भी उसमें किसी प्रकार का कोई उल्लेख नहीं है, किसी प्रकार का कोई वर्णन नहीं है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान से कहते हैं कि मेरा ये हृदय रूपी प्रेम पत्र ऐसा था जिसमें सर्वत्र तुम प्रिया सुजान तुम ही तुम थी, सर्वत्र तुम ही तुम थी, तुम्हारा ही वर्णन था, तुम्हारी ही मधुर स्मृतियों के चित्र इस पर अंकित थे, तुम्हारा ही तुम्हारे ही प्रेम प्रसंगों के दौरान हुए व्यवहार का, क्रियाकलापों का, चित्रों का, मधुर स्मृतियों का इस हृदय रूपी प्रेम पत्र पर अंकन किया गया था। इसमें तुम्हारी ही मधुर स्मृतियों से भरे चित्र अंकित थे, तुम्हारे अलावा किसी अन्य की कोई बात इसमें किसी भी प्रकार से शामिल न थी, अर्थात किसी अन्य की कोई बात इसमें रंच मात्र भी नहीं थी। केवल और केवल प्रेमिका सुजान की ही मधुर स्मृतियों का, उसके ही मनोहर चरित्रों का चित्रांकन, मधुर चरित्रों का अंकन हृदय रूपी प्रेम पत्र पर कवि ने किया है। उस पर किसी अन्य का रंच मात्र भी उल्लेख नहीं है। ऐसो ही यो हित पत्र पवित्र जो आन कथन कहूँ अवरेख्यो, सो घन आनंद जान अजान लो टूक कियो पर बाची न देखियो। इन पंक्तियों में आए हुए कठिन शब्द इस प्रकार से है। जान, जान से आशय है सुजान, यहाँ पर जान से आशय है सुजान। अजान, अजान लो, अजान लो से आशय है अनजान की भांति। जिस प्रकार कोई अनजान व्यक्ति कार्य करता है उस प्रकार अनजान, अजान लो, अनजान की भांति। टूक कियो, टूक कियो से आशय है टुकड़े टुकड़े कर दिया, टूक कियो से आशय है टुकड़े टुकड़े कर दिया। पर बांची न देखियो, बांचने से आशय है पढ़कर न देखा, बांची न देखियो पढ़कर नहीं देखा, टुकड़े टुकड़े कर दिया पर बांच कर नहीं देखा, पढ़कर नहीं देखा। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद अपनी प्रेमिका सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं कि मैंने अपने हृदय रूपी प्रेम पत्र में अपने हृदय के प्रेम संबंधी उद्गारों को लिखकर तुम तक पहुंचाया था और तुमने बहुत ही निष्ठुरतापूर्वक उस प्रेम पत्र को बिना पढ़े ही, अनजान की भांति बिना पढ़े ही फाड़ कर टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया। तुमने मेरे प्रेम का तिरस्कार कर दिया, तुमने मेरे प्रेम का तिरस्कार करते हुए मेरे प्रेम का अपमान भी कर दिया। इस प्रकार इन पंक्तियों के माध्यम से कवि घनानंद कहते हैं, कवि घनानंद प्रियतमा सुजान से अपने हृदय की वेदना व्यक्त कर शिकायत करते हुए कहते हैं कि मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र पर तुम्हारे ही सुंदरतम चरित्र एवं तुम्हारी ही मधुर स्मृतियां अंकित थी।
तुमने मेरे हृदय रूपी प्रेम पत्र को अनजान की भांति बिना पढ़े ही फाड़ कर टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया, बिना बिना पढ़े ही फाड़ दिया और टुकड़े टुकड़े करके इसको फेंक दिया। अर्थात तुमने मेरे हृदय के प्रेम को जाने बिना ही उसे तोड़ दिया, मेरे प्रेम को तोड़ दिया, मेरे प्रेम भरे हृदय को तोड़ दिया। और इसी बात को मुझे, इसी बात की मुझे आपसे बहुत शिकायत है। कवि अपनी प्रेमिका सुजान से इस बात की शिकायत करते हैं कि हृदय रूपी प्रेम पत्र को प्रेमिका ने पढ़े बिना ही उसे टुकड़े टुकड़े कर फाड़ कर फेंक दिया। विशेष इस प्रकार से इन पंक्तियों का प्रिया सुजान की निष्ठुरता का वर्णन किया गया है। टूक कियो का तात्पर्य है हृदय हृदय टुकड़े टुकड़े कर दिए, हृदय विदीर्ण करने से है। वियोग श्रृंगार रस इस सवैये में हमें दिखाई पड़ता है। मधुर ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। सवैया छंद में यह रचना प्रस्तुत की गई है। जान अजान लो में विरोधाभास अलंकार का सौंदर्य निहित है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने अध्याय 11 में वर्णित कवि घनानंद द्वारा रचित सवैया का अध्ययन किया है। अगले वीडियो में हम कवि घनानंद द्वारा रचित कवित्त और सवैया से संबंधित अभ्यास प्रश्नों से संबंधित वीडियो लेकर शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।